असलाम अलीकूम कैसे हैं आप सब आज कोटा का मौसम बहुत ही जबर्दस्त है बहुत ही खुमसूर नजारा है तो आज मंडी का दिन है तो बारिश हो रही है फिर सोचा चलो आज आपके साथ थोड़ी सी वीडियो शेयर कर ली जाए कोटा का मौसम शेयर किया जाए कि देखे कितना प्यारा है बारिश हो रही है वैसे भी ठंडा था लेकिन अभी ओर्ड जियाता थंडा ऊजाएगा बारिश के साथ तो बारिश के मौसम में तो दिल करता है कोई स्पाइसी, आफ्रिस्पी मज़े मज़े की चीजज़े हो जैसे केपकोड़े उगेरा रोस्ट ऐसे ची कि कि और ली डोगी तो ये मैं आपके साथ आज की वीडियो ही शेर कर रही हूं मुझे केteen की बोत हुस्साबरतस्त मौसम है सब हुश है बचे बहुत खूश है बश्चे बहुत रहा है सब बहुत Autore का दिल करा है कि Amorela ले कर बारिश गार्श मे जाएं मूसम ठंडा है तो मैंने ये गर्दन इवा ने करी रखी थी में ये तक सालद यहे और नमक का चेड़ा तो इसको ड़ी तो ड़ी भी भड़ा ने के चौड़ दिया तब इसमें इसमे में तेक ये जरो फिलकासा पानी रहे करेंगी सोया साउस। मैं इस दू चिली सौस करेंगी हों कि एक और तर lawsuitISA के बाद मैं तो ऑप और अवर में प्रूपर टूकर ढ습 करहेंगी। पर प्री अच्छी में लाउम सर्मेडी का items बरनें के लिए रख दूंगी। तो फिर जब इसमें से बिल्कुल पाने खुश को जाएगा तो फिर मैं ये फ्राइ करूंगी मैंने रोस्ट को भी मसाला लगा कर रखा हुआ है उसकी वीडियो आपके साथ शेयर करूंगी मैंने सोचा कि ऐसे तो चार पांच गंटे उसको मैरिनेशन करते हैं चिकन की लेकिन आज मौसम अच्छा था तो फिर आज ही दिल कर रहा है तो फिर मैंने सोचा कि आदा ये गंटे के लिए रख लेती हूँ तो तकरीब एक या दो गंटे के लिए उसको मैडिनेशन हो जाएगी उसकी वडियो भी आपके साथ शेयर करूंगी तो यह देखे मैंने छे से साथ मिट बाद रखन उठा है तो यह बहुत अच्छी सी बोहिल हो गई है पाने भी खुश्क हो गया है अभी मैं यह फ्राइ लगती है तो यह खाने में भी अच्छी होती है मज़ी की होती है हमारे घरवाले तो सब बहुत शोग से खाते है नाविया के पापा को भी बहुत पसंद है लेकिन घरदरों का पलाव भी उनको बहुत पसंद है उनकी फेवरिट है नाविया भी और सलार भी बहुत शोग से सब घर बारे बहुत शोग से खाते हैं तो यह भी फ्राइः हो रही है बहुत है जबरदस्त इसमें मैंए तिन चमच चोपम् Probleme का nuovo मिर्च कई ए radar कि ए थे थे चमच तो पिर इनको मेने बोल कर लिया था तो यह देखें उसमें ज्दाधा डाख कलर आ रहा है इतना डाख कलर नहीं है तो जाए बहुत बहुत पुसंद थी तो यह रैस्पी थी तो भी मैं मैंने जो मेरीनेशन की है जीकन की इस विडियो आपके साथ शेयर करूंगी टू केजी चिकन है ये तो अभी इस पे में यूज़ करूंगी तंदूरी मसाला, तब ही मैं इस पे तंदूरी मसाला एड़ करूंगी, इस पर लगाऊंगी, अगर आपके पास लेमन जूसे है तो लेमन जूस के साथ भी बहुत ही जबरदस्त, तो ही पया अच्छा दाइका और बाधर बाद है उसके भी लेकिन ने काम कुल पास नहीं सरक तो मैं इसमें एड़ी करूँगी यह दिश्त करें काफी अच्छा इनका जायका है सब से पहले मैं इसमें सिरका एड़ी कर रही हूं, मैं यह आसे इसमें आड़ी से एड़ी हूं तो तकरेबर इसमें 2-5 चमच भी अगर हो जाएं तो कोई मसला नहीं है मेरा चिकन ये ज्यादा है तुकि जे चिकन है तो इसमें 3-4 चमच मैंने एड़ की ये है और अभी सोय सोस है तो इसके ज्यादा ही यूज़ करूँगी फिर उसके बार अभी चिली सोस है लिए के हमारे घर्वाले सुध। सब जो है यूज़ि पिसंद करते हैं स्पाइस बच् estudio भी है लिए बच्चे भी खा लेते हैं स्पाइसी जीकर आज का मुसा भुट खुशकुवार, बहुत प्यारा है तो फिर सब का दिल गनाता है कि कुछ हो स्पाइसी तो फिर हमने गर में ये जल्दी से मैंने इसके मैरिनेशन की तकरीब एक देट गुंटे के लिए बस ये रखी जाएगी फिर इसको मैं फ्राइ करूंगी तो सबसे पहले मैंने तंदूरी मसाला एड़ किया है सोसिस के बाद और इसमें नमक एड़ करूंगी अभी एक चमच तो अभी मैं इसको अच्झे से mix कर लूँगी तो देखे इसमें मैंने भी Chinese नमक भी add किया है तकरिब से एक चमच मैंने Chinese नमक इस पर add किया था बहुत अच्छे मसाले इसमें mix हो गए हैं मैंने chicken को पहले cut लगा लिये थे अंदर से देखे नजर आ रहे हैं यह लगाए है तब इसके उपर मैं अच्छी रखेंगी तकरीबन दो से थीछ चमच में मैं अच्छी रखेंगी और इसको भी अच्छी से मिक्स कर दोंगी तो मैंद अच्छी रखने का मकसद यह है कि जब मैं इसको डैक्ट फ्राई करूंगे तो मसाला आइल में नहीं जाएगा तो अभी मैंने इसको मैरिनेशन के लिए रख दिया था तकरीबन देर से दो गंटे के लिए तब तक हम गर्दने फ्राई की थी वह काम कर लिया उसकी पार्टी कर ली तो अभी चीकिन फ्राई करूंगी अभी इसकी पार्टी ओगी जैसा कि मुझम अज इतना अच्छा है तो चाहे के साथ पकोरे यहां फिर रोस्ट रोस्ट तो होना चाहिए जैसे बारे शुरू हुई तो फिर हर कोई यही कह रहा था कि कोई अच्छी सी चीज होनी चाहिए स्पाइसी तो फिर मैंने इसके मेरीनेशन की फिर नेक्स जो मैंने दिखाई चिकन की गरत ने उनको फ्राइ किया तो अभी मुझे तक्रीबं रेट से दो घंटा हो गया था इसको मेरीनेशन की होए तो अभी मैं यह फ्राइ कर रही हूं यह मेरे घर में अभी लेबल थी चीजे तो इसलिए मैंने जल्दी से बना ली यहमारे नुक्र चलते हैंalfाई तो अगर यह ना होती तो आलोको पुकोड़े पयास की पुकोड़े यह से हरे चलने थे यह कि क्यों कि बाशिकर मुश्ब्र में तो कोई भी बाहर जाने वाला नित्वा भर नहाफ कर दए हो दो लीका लगता लिए लर्ग pursue is this ने में निकाल लिए हैं अभे फिर मैंने घरम पानी में सको टॉया उफ्जा कर लिया था रिप्घ वथ्या Спिज दो हो गया था च्छिरे तो पीस सारे पीसिस अलाद अलाद हो गए तो फिर मैंने इन पर कट लगाया नाइफ के साथ डीप कट लगाये थे ताकि मसाला अंदर तक सब हो जाए और अभी जैसे फ्राई हो रही है तो यह अंदर से अच्छे से फ्राई हो जाएगी गल जाएगी चिकन तो अभी आदा हुआ है तो अभी आदा और बाकी भी फ्राई हो रहा है इसमें ज्यादा मोबाईल में बताने क्यों ज्यादा डाव कलर आ रहा है ऐसे जैसे जल गया है लेकिन नहीं यह तो बहुत ही अच्छा फ्राई हुआ है बहुत ही अच्छा स्पाइसी और क्रिस्पी है बहुत ही टेस्टिर है और सबने बहुत पसंद किया है तो में अगर आज की वीडियो अच्छी लग तो लाइक जरूर कीज़ेगा और कुबेट में बताएगा कि वैस्पीस कैसी लाइगी और रोमें चनल को नहीं है तो सब् अच्छा मंदे का दिन में रहा बहुत ही जबदाज वोड़ी अच्छा खुशकोवार और ठंडा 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 और मिर वीडियो को लाइक और कुमें जो किज़ेगा अपना खाल में चलेगा अच्छी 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 बाइगा तो सब्सक्राइब ही ज़रूर करें पि बिलिगे अच्छी में लुट्पीज